Hello everyone, welcome back to the channel. So इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं festivals and fairs of India और हम ट्रेडिशनल फेस्टिवल और फेयर्स की बात नहीं करेंगे, बल्कि Current Affairs में जो भी फेस्टिवल्स रहे हैं, जो भी फेयर्स रहे हैं, उनसे रिलेटेड बात करने वाले हैं, कौन से स्टेट से रिलेटेड है और क्या-क्या क्यों करंट में वो रहा है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, ओणम महोत्सव हाल ही में किस राज्य में मनाया गया है? ओणम जो है ये मनाया जाता है हर साल केरला में। इसके बारे में कुछ बेसिक बातें करें तो ओणम जो है 10 दिन का एक एनुअल हार्वेस्ट फेस्टिवल है और ये वाइडली सेलिब्रेट किया जाता है केरला में बाय मलयाली कम्युनिटी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कति बिहू फेस्टिवल इन असम, ये सेलिब्रेट किया जाता है by lighting a lamp in front of which tree और प्लांट। किस पेड़ के या फिर किस प्लांट के सामने एक लैंप जलाकर या फिर एक दिया जलाकर बेसिकली ये फेस्टिवल को असम में सेलिब्रेट किया जाता है। तो आंसर होगा ए, तुलसी। तुलसी का पौधा जो है, जो हिंदू कल्चर में बहुत ही पवित्र रूप में देखा जाता है, एक मेडिसिनल प्लांट भी है जिसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो ये जो काती बिहू फेस्टिवल है असम का एक फेस्टिवल है और तुलसी के सामने इसमें दिया जलाकर रखा जाता है, इस तरह का ये फेस्टिवल है। अभी इसमें बात करें तो तीन टाइप के बिहू फेस्टिवल होते हैं जो असम में सेलिब्रेट होते हैं। पहला होता है बोहाग बिहू या फिर इसे रोंगाली बिहू भी कहते हैं। ये स्प्रिंग का फेस्टिवल है जो अप्रैल में मनाया जाता है। इसके अलावा कोंगाली और काती बिहू ये एनिमिस्टिक फेस्टिवल है जिसे अक्टूबर में मनाया जाता है, जो अभी मनाया गया इसी महीने। और नेक्स्ट है भोगाली बिहू या माघ बिहू, ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है जो जनवरी में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 में कौन सा शहर भारत के सबसे बड़े शॉपिंग फेस्टिवल की मेज़बानी करेगा? इंडियाज़ बिगेस्ट शॉपिंग फेस्टिवल 2023 ये होने वाला है दिल्ली में, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। हिंदू फसल उत्सव जिसका नाम है पोंगल, ये किस राज्य में शुरू हुआ है? हिंदू का हिंदू हार्वेस्ट फेस्टिवल जो है जिसका नाम है पोंगल, ये शुरू हुआ कहाँ पर? तमिलनाडु में। साउथ का ये एक फेस्टिवल है पोंगल। इसके बारे में बात कर लेते हैं तो ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, क्वेश्चन में ये आप समझ गए होंगे, सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु में। इसके अलावा इसी फेस्टिवल में एक इंपॉर्टेंट स्पोर्ट होता है जिसका नाम है जल्लीकट्टू। ये एक स्पोर्ट है जो परफॉर्म किया जाता है during the festival of Pongal. इसमें क्या होता है, बुल फाइट होती है विद पीपल, ठीक है, सांड की फाइट, बुल्स की फाइट करवाई जाती है लोगों के साथ और इसी का नाम है जल्लीकट्टू। पोंगल जो है ये 4 दिन का एक फेस्टिवल है, 4 डे लॉन्ग फेस्टिवल है। फर्स्ट डे पर इसमें भोगी पोंगल के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, second day Surya Pongal, third day Mattu Pongal और फोर्थ डे कानुम पोंगल।
नेक्स्ट है, किस शहर ने राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव के बारहवें संस्करण की मेजबानी की? ट्वेल्थ एडिशन ऑफ राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव ये होस्ट किया है हैदराबाद सिटी ने, ऑप्शन नंबर बी होगा। अब इसके बारे में बात करें तो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव बारहवां एडिशन है, क्वेश्चन से ही समझ गए होंगे। कहाँ पर होस्ट किया गया? हैदराबाद, जो कि तेलंगाना में है। पहला राष्ट्रीय संस्कृति, क्योंकि हमने देखा ट्वेल्थ एडिशन है, तो पहला कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया था? 2015 में इसे ऑर्गेनाइज़ किया गया था और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, संस्कृति मंत्रालय का एक इनिशिएटिव है। इसका एम है to preserve and promote heritage of India, जिसमें कल्चर, क्राफ्ट और क्यूजीन, इन सभी को प्रिजर्व और प्रमोट करने की बात की जाती है। फेस्टिवल्स और फेयर्स में बाकी वन वन लाइनर्स को देखा जाए तो सबसे पहले है इंडिया इंडिया का first lavender flower plant festival, ये कहाँ पर हुआ है? भद्रवाह, जम्मू कश्मीर में। आप लोगों ने पढ़ा होगा, काफ़ी पुरानी न्यूज़ भी है ये। आ, फिर उसके बाद फोर्थ एडिशन जो है शिरुई लिली फेस्टिवल का हुआ है मणिपुर में, ठीक है, इसका शुरू हुआ है मणिपुर में, कौन सा एडिशन? फोर्थ। उसके बाद ज्योतिर्गमय फेस्टिवल नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है by culture minister G Kishan Reddy. Next आ जाता है फेस्टिवल्स और फेयर्स में शुमंग लीला फेस्टिवल, ये मणिपुर में सेलिब्रेट किया गया। उसके बाद है नोआखाई फेस्टिवल, एग्रीकल्चरल फेस्टिवल है ये, जो कि रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया वेस्टर्न उड़ीसा में। और ज़्यादातर आप इस तरह के देखेंगे ना रीजनल जो फेस्टिवल्स होते हैं मोस्टली वो एग्रीकल्चर से ही या हार्वेस्ट से ही रिलेटेड होते हैं। उसके बाद है शिक्षक पर्व 2022, ये इनॉग्रेट किया गया by education ministry. Naga Mircha Mircha festival, ये कोहिमा नागालैंड में हुआ, नाम से आप इसको जान सकते हैं, नागा तो नागालैंड में हुआ है। फिर नेक्स्ट है बथुकम्मा फेस्टिवल, ये एक फ्लावर फेस्टिवल है और सेलिब्रेट ये कहाँ पर किया गया? तेलंगाना में। नेक्स्ट आ जाते हैं तो ये है हरियाली महोत्सव। हरियाली नाम से समझ आ रहा होगा, एक ट्री फेस्टिवल है। कहाँ पर हुआ? ताल कटोरा स्टेडियम नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया इसे ministry of environment forest and climate change ने। अंबुबाची मेला बहुत फेमस है, कामाख्या टेम्पल जो है असम में, यहाँ पर इसे सेलिब्रेट किया जाता है। ये एनुअल हिंदू मेला है अंबुबाची मेला। फिर उसके बाद खर्ची फेस्टिवल, ये भी एक हिंदू फेस्टिवल है जो कि त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया जाता है। ट्वेंटियथ फोक फेयर, ये जो फोक फेयर है ये एक नेशनल ट्राइबल और फोक सॉन्ग और डांस फेस्टिवल है। थर्टीन्थ कृषि फेयर, ये भी दो, ये दोनों फेस्टिवल्स जो हैं फोक फेयर और कृषि फेयर पूरी उड़ीसा में इन्हें इनॉग्रेट किया गया। नेक्स्ट है उन्मेष इंटरनेशनल लिटरेरी फेस्टिवल, ये शुरू हुआ हिमाचल प्रदेश में।
साओ जोआओ फेस्टिवल ये गोवा में हुआ celebrate. Mango festival to boost export of mangoes ये ऑर्गेनाइज किया अपेड अपेड अपेडा ने, कहाँ पर? बहरीन में। मैंगो फेस्टिवल बहरीन ने, बहरीन में और ऑर्गेनाइज किया है अपेडा ने। अपेडा की फुल फॉर्म क्या है? Agricultural and processed food products export development authority. तो बेसिकली जो भी एग्रीकल्चरल फूड होता है, फूड प्रोडक्ट होता है, उसके एक्सपोर्ट को देखने का काम इसी का होता है अपेडा को, और इसी ने ऑर्गेनाइज़ किया है मैंगो फेस्टिवल बहरीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरहुल महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? सरहुल महोत्सव ये मनाया गया है झारखंड में, और ये जो है मुंडा हो और उरांव जनजाति के द्वारा, ट्राइब्स के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। झारखंड के देख लीजिए, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन और गवर्नर इस समय है रमेश बैस। पैंतीसवें सूरज कुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? Thirty fifth Suraj Kund international craft मेला, ये जो मेला है हरियाणा में। सूरज कुंड कहाँ पर है? हरियाणा में है, ठीक है, तो वहीं के नाम पर इस मेले का नाम है और हरियाणा में ये सेलिब्रेट किया गया। देखते हैं इसके बारे में थोड़ा। हरियाणा में कहाँ पर? हरियाणा के फरीदाबाद में। थीम स्टेट कौन इसमें रहा था? जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर थीम स्टेट के साथ पार्टनर स्टेट भी था, और पार्टनर कंट्री की बात करें तो ये था उज्बेकिस्तान। चिथिराई महोत्सव, चिथिराई फेस्टिवल ये किस राज्य में मनाया गया? तो इस, इस फेस्टिवल को तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया गया। इसके बारे में बात करें तो इसे मीनाक्षी कल्याणम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, चिथिराई फेस्टिवल को। बिगिन हुआ ये मीनाक्षी टेम्पल में, कहाँ पर है? मदुरई तमिलनाडु में। सेलिब्रेट किया गया during the Tamil month, Tamil month Chithirai जिसे कहते हैं, और बेसिकली अप्रैल को बोला जाता है। अदर इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो तमिलनाडु से ही रिलेटेड है, पहला है फ्लोट फेस्टिवल, मदुरई तमिलनाडु में सेलिब्रेट होता है, और चैरियट फेस्टिवल या फिर जिसे रथ महोत्सव कहते हैं, ये सुचिंद्रम थनुमलियन टेम्पल में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। पच्चीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित किया गया? तो twenty fifth national youth festival ये सेलिब्रेट किया गया पुडुचेरी में। कब किया गया? 12 से 16 जनवरी के बीच में नेशनल यूथ फेस्टिवल ये सेलिब्रेट किया गया on the birth anniversary of Swami Vivekananda. Last year जो 2021 में सेलिब्रेट किया गया था ट्वेंटी फोर्थ, उसकी थीम थी युवा उत्साह नए भारत का। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य में माधवपुर घेड़ मेले का उद्घाटन किया? तो राष्ट्रपति नहीं होगा, फॉर्मर राष्ट्रपति होगा। तो इन्होंने गुजरात में माधवपुर घेड़ मेले का उद्घाटन किया।
2018 से इस मेले को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है, ऑर्गेनाइज़ किया जाता है बाय गवर्नमेंट ऑफ गुजरात और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा, और हर साल इस मेले को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। और इसमें लॉर्ड कृष्णा और रुक्मिणी के सेक्रेड यूनियन को सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, कहाँ? गुजरात में। हेराथ फेस्टिवल ये किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? हेराथ फेस्टिवल ये कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का है। और इसके बारे में देखिए तो मेनली कश्मीरी पंडित्स के द्वारा ये फेस्टिवल मनाया जाता है। हेराथ का मतलब होता है नाइट ऑफ हरा और इसका अनदर नेम ये जो है अनदर नेम है शिवा का। ठीक है, यहाँ पिक्चर भी आप देख रहे होंगे। नेक्स्ट है गणगौर उत्सव, ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये जो है गुजरात, एमपी, राजस्थान, इन सभी राज्यों का एक इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है। इसके बारे में बात करें तो सेलिब्रेट किया जाता है राजस्थान और मध्य प्रदेश, गुजरात, वेस्ट बंगाल के कुछ पार्ट्स में। इसमें क्या होता है, अनमैरिड वुमेन जो हैं वो पूजा करती हैं गॉडेस गौरी या फिर जिन्हें पार्वती कहते हैं उनकी। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं तो हेमिस गोम्पा फेस्टिवल लद्दाख में। हेमिस कहाँ पर है? हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में है, तो उससे आप रिलेट कर सकते हैं। ये सेलिब्रेट किया गया on the birth anniversary of Guru Padmasambhava, जिन्हें सेकंड बुद्धा भी कहा जाता है। उसके बाद है लाभाब दुचेन, मुझे बोलना नहीं आ रहा है, I am sorry for that. Buddhist festival है ये जो कि सिक्किम में सेलिब्रेट किया गया। मे डैम मे फी ये भी असम में सेलिब्रेट किया गया है। बथुकम्मा ये हमने पीछे देखा था, फ्लावर फेस्टिवल है, तेलंगाना में सेलिब्रेट किया गया। मारू फेस्टिवल जैसलमेर राजस्थान का है। सागा दावा ये सिक्किम का है। और नलवारी फेयर ये कैटल फेयर है, पशुओं का एक मेला है जो सेलिब्रेट किया गया हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, और सिक्किम वाले जो है ना कुछ डिफरेंट नेम भी है इनके, और आप याद रखिएगा क्योंकि ये कम ही आते हैं न्यूज़ में। फिर नेक्स्ट है टोरगिया फेस्टिवल, ये अरुणाचल प्रदेश का है और बाय मोनपा ट्राइबल कम्युनिटी ये सेलिब्रेट किया जाता है। रथ सप्तमी फेस्टिवल, ये जो फेस्टिवल है सन गॉड यानी कि सूर्य भगवान लॉर्ड श्री सूर्य नारायण स्वामी, इनके लिए सेलिब्रेट किया जाता है और आंध्र प्रदेश में मेनली इसको सेलिब्रेट किया जाता है रथ सप्तमी फेस्टिवल को। फिर है बिजली उत्सव, ये वाराणसी यूपी का एक फेस्टिवल है। गंगा सागर मेला, गंगा सागर कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है। ठीक है, fourth edition Shirui lily festival का हुआ मणिपुर में, ये हमने पीछे भी देखा था। ईशान मंथन, ये जो फेस्टिवल है ऑर्गेनाइज किया गया नई दिल्ली में। कचाई लेमन फेस्टिवल मणिपुर, जिस रील्स में कच्चा बादाम था यहाँ पर है कचाई लेमन, तो ये कहाँ का है? मणिपुर का है। डोल उत्सव या फिर डोल जात्रा, ये वेस्ट बंगाल में सेलिब्रेट किया जाता है। और जात्रा से मेनली जितने भी होते हैं ना ज़्यादातर वो वेस्ट बंगाल के ही होते हैं, वेस्ट बंगाल या उड़ीसा से रिलेटेड।
उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है रन उत्सव। रन कहाँ पर है? कच्छ का रन गुजरात में, तो गुजरात का है ये। उसके बाद है मकर विलक्कू फेस्टिवल, ये केरला का है और सबरीमाला टेम्पल में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। छप्पर मेला, ये लुधियाना पंजाब का एक से-, अ, फेस्टिवल है, एक मेला है, फेयर है। फिर है इको रिट्रीट फेस्टिवल उड़ीसा का है, ये कुछ इंटरेस्टिंग है, अलग है, याद रखिएगा। नव कालेवरा फेस्टिवल, ये जगन्नाथ टेम्पल में उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है। फिर है पुष्कर मेला, पुष्कर कहाँ है? राजस्थान में, पुष्कर मेला भी राजस्थान का है और ये इंडिया का लार्जेस्ट कैमल्स फेयर है, ठीक है, ऊँट का मेला है लार्जेस्ट इंडिया का। फिर है देव दीपावली फेस्टिवल, ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। और कंबाला, ये ट्रेडिशनल बफेलो रेस है जो कि कहाँ पर होती है? कोस्टल कर्नाटका में, ठीक है। कंबाला क्या है? बफेलो रेस है। उसके बाद आ जाते हैं कुछ न्यू ईयर के फेस्टिवल होते हैं जिन्हें अलग-अलग नाम से अलग-अलग स्टेट्स में जाना जाता है, तो इन सभी को देख लेते हैं। सबसे पहले है उगाड़ी, ये आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका का एक न्यू ईयर फेस्टिवल है, नव वर्ष, अ, का उत्सव है, ठीक है। फिर है गुड़ी पड़वा, यह महाराष्ट्र और गोवा में मनाया जाता है। इसके बाद वरुषा पिरप्पू या फिर पुथंडू, इसे तमिलनाडु में कहा जाता है। पहेला बैसाख वेस्ट बंगाल में जाना जाता है, नवरेह जम्मू कश्मीर में। उसके बाद है पना संक्रांति ओडिशा में। विशु के नाम से इसे, अ, केरला में जाना जाता है। मलयाली न्यू ईयर, इसे, अ, मलयाली न्यू ईयर है विशु। और उसके बाद है बेस्तु वरस, गुजराती न्यू ईयर है। नेक्स्ट देखते हैं संगकेन फेस्टिवल, ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है और कुछ पार्ट्स असम के भी इसमें शामिल हैं। फिर है कार्निवल फेस्टिवल, गोवा में इसे सेलिब्रेट करते हैं। इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2021 पणजी गो-, गोवा में सेलिब्रेट किया गया। बोईता बंदना फेस्टिवल, ये ट्रेडिशनल मैरीटाइम और नेवल फेस्टिवल है, कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? उड़ीसा में। फिर उसके बाद बलि यात्रा फेस्टिवल उड़ीसा का है। पहली बार अहरबल फेस्टिवल ये सेलिब्रेट किया गया जम्मू कश्मीर में टू प्रमोट टूरिज़्म, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है कि ये टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए इसे, अ, सेलिब्रेट किया गया, ना कि कोई धार्मिक फेस्टिवल है। लसूंग फ-, अ, फेस्टिवल जो है ये एक न्यू ईयर फेस्टिवल है जो कि सिक्किम की भूटिया जनजाति के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। लोसर फेस्टिवल लद्दाख का है। कंचोत फेस्टिवल जो है ये एक सिंबल है एंशियंट नाग कल्चर की और जम्मू कश्मीर में ये मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, गंगा सागर मेला किस राज्य में शुरू हुआ है? पीछे आपने अगर ध्यान से सुना होगा तो आपको आंसर पता होगा। गंगा सागर मेला ये कहाँ शुरू हुआ? वेस्ट बंगाल में। और इसके बारे में देखें तो ये तो देख ही लिया है, वेस्ट बंगाल गंगा सागर आइलैंड में इसे मनाया जाता है और ऑर्गेनाइज किया जाता है ड्यूरिंग मकर संक्रांति, ठीक है। नेक्स्ट है नवरोज़ महोत्सव को निम्नलिखित में से किस नाम से भी जाना जाता है? नवरोज़ जो है ये पर्शियन न्यू ईयर के नाम से भी जाना जाता है इसे।
और या फिर ईरानियन न्यू ईयर के नाम से भी जानते हैं। हर साल अराउंड 21 मार्च को ये पूरे दुनिया में, पूरे विश्व में मनाया जाता है। पीएम मोदी ने ग्यारहवें खेल महाकुंभ का उद्घाटन कहाँ किया? इलेवेंथ खेल महाकुंभ इसका उद्घाटन किया अहमदाबाद में। और अहमदाबाद में कहाँ? सरदार पटेल स्टेडियम में इलेवेंथ एडिशन था। कौन सा मंत्रालय रंगोली उत्सव उमंग आयोजित किया? किस मंत्रालय ने? तो उमंग जो है रंगोली उत्सव है, कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा इसे आयोजित किया गया। इसके बारे में देख लेते हैं कब आयोजित किया गया। 24 जनवरी को। इस दिन क्या होता है? नेशनल गर्ल चाइल्ड डे होता है। ये ऑर्गेनाइज किया गया कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा और एज अ पार्ट ऑफ आज़ादी का अमृत महोत्सव। नाउ 2021 के कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स को रिवाइज़ कर लेते हैं। तो सबसे पहले है माघ बिहू हार्वेस्ट फेस्टिवल, ये किस राज्य में मनाया गया है? तो ये जो फेस्टिवल है असम में इसे मनाया गया है। असम के कुछ फेस्टिवल्स और हैं जैसे कि टी फेस्टिवल है, इसके अलावा शिल्प ग्राम फेस्टिवल है, वंचुआ फेस्टिवल है जो इसमें क्या होता है, डांस परफॉर्म किया जाता है बाय टिवा तिवा ट्राइब्समैन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Tulip Festival, ये किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? Tulip Festival ये मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में। और पीछे हमने ये देखा भी था हेरात फेस्टिवल जो है ये भी जम्मू कश्मीर में ही मनाया जाता है। हाल ही में गुरम गुर महोत्सव, गुर फेस्टिवल ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया? तो ये लखनऊ में सेलिब्रेट किया गया। लखनऊ कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। और यूपी के कुछ और फेस्टिवल्स हैं जैसे कि स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल झांसी में, बनाना फेस्टिवल कुशीनगर में और काला नमक राइस फेस्टिवल ये सिद्धार्थनगर में मनाया गया। हाल ही में राजा महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? राज राजा महोत्सव ये उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया। और इसके अलावा एक फिफ्टींथ तोशाली नेशनल क्राफ्ट मेला ये भी उड़ीसा के भुवनेश्वर में इसे सेलिब्रेट किया गया, इनॉग्रेट किया गया था 2021 में। कुंभ मेला 2021 किस राज्य में आयोजित किया गया? कुंभ मेला ये उत्तराखंड में आयोजित किया गया और चार डिफरेंट लोकेशन पर ये आयोजित किया जाता है। पहली है प्रयागराज जो कि संगम है गंगा, यमुना और सरस्वती नदियों का। फिर दूसरी लोकेशन है उज्जैन, यहाँ पर जो नदी शिप्रा नदी है इसके किनारे मनाया जाता है। हरिद्वार में गंगा नदी के किनारे और नासिक में गोदावरी नदी के किनारे। तो ये चार डिफरेंट लोकेशन है जहाँ पर कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है। 2021 में कहाँ हुआ था? उत्तराखंड में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर साल तानसेन संगीत समारोह कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ग्वालियर में। तानसेन कहाँ से थे? ग्वालियर से ही थे। हॉर्नबिल महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में शुरू हुआ? हॉर्नबिल महोत्सव ये शुरू हुआ नागालैंड में। नागालैंड का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फेस्टिवल है। हरेला महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो हरेला ये मनाया गया उत्तराखंड में और इसके अलावा दून ड्रोन मेला ये भी उत्तराखंड में ही लॉन्च किया गया था। आषाढ़ी बीज महोत्सव ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है गुजरात में, आषाढ़ी बीज फेस्टिवल।
ये एक कच्छी न्यू ईयर है, कच्छी न्यू ईयर कच्छ रीजन में जिसको माना जाता है, ठीक है। और कच्छ कहाँ पर है? गुजरात में है। इसके अलावा है इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव, ये भी गुजरात में ही इसको भी शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल, ये कहाँ पर मनाया गया? तो ये मनाया गया था मेघालय में। बोनालू महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो इसका है तेलंगाना। मांडू महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो मांडू मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ओनम फसल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? हमने स्टार्टिंग में देखा था केरला में मनाया जाता है। हरेली त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? ये भी हमने पीछे देखा था, हरेला। हरेला कहाँ का है? उत्तराखंड का। और हरेली फेस्टिवल ये है छत्तीसगढ़ का। शिगमो फेस्टिवल ये कहाँ पर किस राज्य में मनाया जाता है? शिगमो गोवा का है। नुआखाई कृषि महोत्सव, नुआखाई एग्रीकल्चरल फेस्टिवल ये मनाया जाता है ओडिशा में। फ्लेमिंगो उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A Andhra Pradesh। और ये मेनली मनाया जाता है to promote tourism at the Pulicat lake, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला घोड़ा कला महोत्सव, काला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल ये मुंबई में सेलिब्रेट किया जाता है। राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2021 का ग्यारहवां संस्करण किस राज्य में हुआ? ये हमने पहले भी क्वेश्चन देखा था, लेकिन यहाँ पर 2021 की बात हो रही है। ये हुआ वेस्ट बंगाल में। पहला कलरव पक्षी महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो ये है Bihar. Kalrav bird bird festival Bihar के जमुई में है, नागी नकटी बर्ड सेंचुरी, वहाँ पर ये सेलिब्रेट किया गया। अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2021 किस राज्य में मनाया गया? तो ये था उत्तराखंड। अट्टुकल पोंगाला धार्मिक त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? केरला में मनाया जाता है अट्टुकल पोंगला रिलीजियस फेस्टिवल। राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव आदि महोत्सव, जनजाति एक ट्राइबल फेस्टिवल है, क्या नाम है इसका? आदि महोत्सव। ये कहाँ आयोजित किया गया था? 2021 में दिल्ली में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आदिपुरम का, आदिपुरम कार फेस्टिवल है एक, ये कहाँ पर मनाया गया? तो ये मनाया गया था तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पोहेला बोईशाख, ये नववर्ष महोत्सव है, किस राज्य में मनाया जाता है? तो कुछ आप इन वर्ड से समझ गए होंगे, बोईशाख से वेस्ट बंगाल का एक ये फेस्टिवल है। किस राज्य ने अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन किया? तो इसका आयोजन किया था हरियाणा ने। अब लास्ट में ये क्वेश्चन है आप लोग, ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, कार्निवल महोत्सव ये किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है गुजरात, गोवा, मणिपुर या फिर तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। I hope आपको ये पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो indologus को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much watching the video. जय हिंद।